जितने आस्था चेनल पर कफा सुन रहे हो जितने फेस्बूक और यूटूब पर सुन रहे हो और साउधानी से सुनना तो जिनकिया संपदा की कमी होती है वैबहु की कमी होती है लचमी की कमी होती है प्रतिष्ठा की कमी होती है धन की कमी होती है उसके लिए अगर शिर्वजी के मंदर में पानी चड़ाया जाए जल चड़ाया जाए तो घर में विद्वत्ता का अनुभाव होता है माराजी आज एक बात और बहुत ध्यान से सुनियेगा माराजी कभी आपको लगे ऐसा कि वेपार बहुत अच्छा चल रहा था और एकड़म बंसा हो गया फेक्ट्री चल रही थी एकड़म बंसी हो गई मेरा वेपारी ही नहीं बढ़ रहा तो प्रयास करना तांबे के कलश में जल लीजिएगा बेलपत्री नीचे हाथ में रखिएगा तांबे के कलश को उसके उपर रखिएगा मारध उल्टा हाथ उस तांबे के कलश पर रखिएगा अपना नाम और गोत्र का स्मरण करिएगा एसा कैसा ही पात्र लेकर जाएगे अंगूठे से और उंगलियों से पात्र को पकड़कर बेलपत्री हाथ में रखे रिंदेना अपनी जिस कामना से जो भी वेपार है आपका जो फेक्टरी है जो वेवसाय है नहीं चल रहा या इंटर्वियू के लिए जा रहे हो नहीं हो रहा तो जल का पात्र पकड़कर हाथ क का इसपर्श करकर जल शिरीत तुम्ब रुपेश्वर महादेव कों से महादेव तुम्ब रुपेश्वर महादेव के नाम से शिव को चड़ा दीजिए बाद में पात्र को नीचे रखकर बेलपत्री शंकर जी पर जब चड़ाएं तो इस दंडी के भाग को अशुक तरकी और रगने महाराज जोली पसार कर प्रणाम करें बाबा से निवेधन करकर आएं तीन से चार दिन लगेंगे जो वेपार ठप पड़ा था उसमें थोड़ी सी उन्नती होना प्रारम भोज़ाएं तुम्ब रुपेश्वर महादेव भगवान शंकर आनंद की राशी है जने शिव सुख की राशी मेरा आनंद की यए कईयों कते स्विवर वाले महाराज जीने सब काम बेकार करके रखा हैं हुआ है कि एक बेल पत्री चड़वा देते मूं का दना चड़वा देते चावल सभादेते बेल पत्री चड़वा देते हैं जल चड़वा देते गतुड़ चड़वा देते हैं तो 悲गर वकिparable अध्यु पर आप जादार में नहीं नोई पाइं तो अपना नामगोत्र एक बार तो बोले शमी के पत्र का जल संकर भगवान को समर्पित करें शिव पंचायत का दर्शन करते करते हैं एक पात्र रख ले उस पात्र में उस जल को झेल लें शमी के पत्ते आजाएं तो आजाएं वो जल रख लें और उस जल को एक बोतल में भर लें लगवग पंदरा दिन आप उस जल को जैसे शरीर पर तेल लगाते हैं उस तरह से पूरे शरील पल मलना प्रारम कर दे मारण जदर से जदर बीज दिन जदर जदर एक्किस दिन या एक महीं इतने में शरीर ठीक होना प्रारम हो जाएं पर इतना विश्वास जरूर करता हूं मेरे महादेव पर भरोसा करकर कहूंगा आपने एक बिलपत्री एक दुरुबा एक चावल का दाना या एक मूं भी चड़ाई जदर आए गयों का दाना भी चड़ाया है ना उसके खाते में लिखा गया है वो धन से नहीं तुमारे भाव से प्रगट हो जाएं जिनके पास में करोडों की संपधा होगी वो तो बहुत चड़ा देंगे साथ पर जिनके पास नहीं है आने तक किराया नहीं और गुल्लक थोड़कर जो पिता मर गए उस पिता ने थोड़ा वो तकर बच्चों को दिया होगा उसने गुल्लक में डाला होगा तो गुल्लक का भी थोड़कर अगर यहां तक पहुंचा है तो उसका विश्वास लेकर आया है भरोसा लेकर आया है वह विश्वास बाबा कैसे तोड़ यह जो आपरेशन हुआ उसका आपका कैंसर सही हुआ उस पत्र को जरा पढ़ेंगे तो नीचे एक लाइन उस पत्र में लिखी मेरी बच्चे पुछती है कि मां बड़े-बड़े डॉक्टर ने कह दिया कि में मर जाओंगी और आप संकरजी पे चड़ा हुआ पानी मेरी आँ सुनते हैं उस पत्र को अगर पढ़ोगे तो आपकी आँख में से आशु बह जाएगा मापनी बेटी से कती है स्यू महापुराण में सुना है सारी समस्या का हल एक लोटा जिल है तो बचा लेगा श्री शिवाय नमस्तु भ्यम सब बोली एक बार जमकर श्री शिवाय नमस् करते हुए आज की कता को भी राम देते हैं श्री शिवाय नमस्तु भ्यम मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन प्रूस करें जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो की नौटिफिकेशन मिल दाएगी ब्रह्मा विष्णु और महादे इन इनों की जो देलिया है ब्रह्मानी लच्छमी और पार्वादे वड़ा द्यान लगा कर सुनना हर्ताली का तीज श्युमाहपुरान की कता ही नहीं आप जो तीज करते हो हर याली करो सातूरी करो उस तीज की महत्वता क्या है इस हिंगोली की श्युमाहपुरान की कता में आपने को समझना है कि उसकी मूल तत्वता उसकी महत्वता भगवन गर्मा, भगवन विश्णु और भगवन शिव इन तीनों की जो अर्धांगनिया ब्रह्मानी, लच्छमी और पार्वाति इन तीनों ने तप करकर साधना करकर ब्रह्मदेव को, भगवान विश्णु को और भगवान शंशर को प्राप्त किये और तीनों ने प्राप्त करकर तीनों देवताओं से वर मांगा कि वर हमको ऐसा दीजिए कि हमारे तप साधना का फल, नारी को तीजिके दिल प्राप्त हो जाए अब देखिए दर एक ही वरत से एक ही उपवास से उसको संपून तप साधना का फल उसको मिल रहा है मात्र एक वरत से केवल एक वरत कर रहे हैं संपून तप साधना का फल उसको राप्त हो रहा है एसा कोई व्रत एसी कोई साधना एसा कोई शंभो शर्ण पड़ी पांगो घड़ी दे घड़ी दुख काटो द्या करी में दर सर्ण गड़ी दे घड़ी लेचमी जी ने बागवान विष्णू से जाह करी अगरेशन ना तुद तुद ब्रमानी ने ब्रमदेव से मगा ब्रमा विष्णू और मड़ी पार्वती जी ने बगवान विश्णु से मांगा, पार्वती जी ने बगवान शिव से मांगा कि ऐसा वर दे दीजिए जिस वर से एक ही वरत करने से सम्कून फल की प्राप्ती हो जाएगा सम्कून फल मिल जा एसा एक बरत का फल दे लिए मात्र एक बरत का अब देखिए हरियाली पीज करने वाली मात्राइं जोड़ा द्यान से सुनना हरियाली पीज जब मात्राइं करती हैं तो एक हरियाली पीज एक गणगोर की पीज ये दो पीज के वरते से होते हैं जिसमें जब मात्राइं करती हैं तो उस समय पर उमा ब्रमानी और लच्छिज इन तीनों की अरादना का फल उसको केवल एक वरत से प्राप्त हो जाता है अब देखिए हैं दूसरा सातुरी तीज इसमें उमा और महिश्वर ब्रमानी और लच्छिज इन चार के बरत तपका फल एक साथ सातुरी तीज के दिन प्राप्त हो जाएं आवई का ती हैं अर्टाली का तीज आप लोग करते हैं यहां लोग करते की ने करते हैं करते हैं आप solution कौन करता है हाथ इता हुटा बहुत अच्छी बारी इक करते हैं हर्ताली sagte etin इस तीज्ड का व्रध माता पार्वती बेल ब्रच्च के आनंद के साथ में फुलेरा बना कर करती है और जिसमें इस हर्ताली का में माता पार्वती जी के जितने जनम पहले हुए हैं माता पार्वती का जनम तो 52 नंबर में माता पार्वती का जनम है इससे पहले तो माता के कवन जनम पहले हो चुके हैं एकावन जन्म मता पारवती का पहले हो चुके हैं, तो वो जितने जन्म मता पारवती पूर्व में ले चुकी हैं, ब्रह्माणी, जितनी बार ब्रह्म देव के साथ में विराजमान हो चुकी हैं, इंद्रानी, जितनी बार इंद्र के साथ मिराजमान हो चुकी हैं, और लच्छमी, चाहे वो राधा के रूप में हो, चाहे वो रुकमनी के रूप में हो, चाहे वो सत्भामा के रूप में हो, चाहे वो यम्ना के रूप में हो, चाहे वो गंगा के रूप में हो, जितनी बार म माता लच्छमी में रूप धारण करे हैं वो सब रूप में और माता पारवती अपने सारे रूप में ब्रमाणी अपने सारे रूप में लच्मी अपने सारे रूप में इस हड़ताली का तीच के वरत को करने के लिए आतूर रहती हैं और इस वरत को करकर एक दिन में ही संपू पूर्ण विश्व का जितना तप्क है साधना है उपवास है सब का फल एक सांस एक अग्रिद कर लेती है केवल एक ब्रत में हरताली कर दीचे अब एक बाद ध्यान से सुनिया गाता सारे ब्रत आपका अगर स्वास्त खराब हो गया तो आप ब्रत छोड़ सकते हैं जितने भी ब्रत आप लोग कर रहे हैं पूर्वके सोमबार मंगलवार एकादशी छट पंचमी चतूरती अगर आपका स्वास्त खराब है तो आप उस ब्रत को छोड़ सकते हैं सारे ब्रत को छोड़ सकते पर परतीज का जो ब्रत होता और ताली का जो ब्रत होता ये ब्रत एक बार लेने के बाद जब प्राण छूटते हैं तब ही ये ब्रत समापत होता है अन्यथा बीच में ये ब्रत समापत नहीं है ये ब्रक्त समाप तो होता ही नहीं अगर शरीर से नहीं बनता कि अब अमारी अवस्था हो गई अब शरीर से नहीं बन रहा है तो भले एक पहर की पूजन करकर एक पहर का नियम धारण करकर एक पहर का पूजन धारण करो और उसके बाद में भले आपका थोड़ा सा जो भी आपको लेना है वो कर लो पर इस व्रत को करना ही पड़ता है इस व्रत का नियम ही आई इस व्रत की ब्रह्मा विश्णू और महेश्ट इन तीनों की जो देवियां ब्रह्मानी लच्छ्मिंद्ध और पारवत्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात्वात् भगवान ब्रम्मा, भगवान विष्णु और भगवान शिवु इन तीनों की जो अर्धांगनिया ब्रम्मानी, लच्छमी और पार्वाति इन तीनों ने तप करकर साधना करकर ब्रम्मदेव को, भगवान विष्णु को और भगवान शंशर को प्राप्ट किये और तीनों ने प्राप्ट करकर तीनों देवताओं से वर मांगा कि वर हमको ऐसा दीजिए कि हमारे तप साधना का फल, नारी को तीजिके दिल प्राप्ट हो जागा अब देखिए दर एक ही वरत से, एक ही उपवास से उसको संपून तप साधना का फल प्राप्ट हो रहा है, संपून तप साधना का फल उसको मिल रहा है मात्र एक वरत से, केवल एक वरत कर रहे हैं, संपून तप साधना का फल उसको प्राप्ट हो रहा है एसा कोई व्रत ऐसी कोई साधना एसा कोई शंभो शर्ण पड़ी आंगो घड़ी दे घड़ी दुखे गाटो दया करी में दरे शर्ण लच्मी जी ने भागवान विष्णों से दुखे ब्रमानी ने ब्रम दिव से मंगा